Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको पुरानी ए लाइन कुर्ती को रीयूज़ करने का तरीका बताने वाली हूँ। इसे मैं high low top में कन्वर्ट करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही आसान है। ये मेरी ए लाइन फ्रंट स्लिट वाली कुर्ती है। इसके सेंटर में पोटली बटन अटैच किए हुए हैं। तो इसी को मैं आज आपको रीयूज़ करने का तरीका बताने वाली हूँ। इस टॉप में आप चाहे तो स्लीव को रिमूव कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें स्लीव ऐसे ही रखने वाली हूँ। तो ये मैंने कुर्ती ली हुई है। सबसे पहले हम ऊपर से 32 इंच पर निशान लगाएंगे। तो आप चाहे तो इसकी लेंथ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं 32 इंच की लेंथ रखने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम ऊपर से यानी कि शोल्डर से 32 इंच पर निशान लगाएंगे। तो दोनों ही तरफ से हम 32 इंच पर निशान लगाते हुए पहले एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ऊपर से नीचे तक हमें 32 इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद जितना आपको हाई लो का शेप रखना है उतना आप निशान लगा सकते हैं। तो मैं 24 इंच पर निशान लगाऊंगी। तो सेंटर से हम 24 इंच पर निशान लगा लेंगे और इस निशान को हमें high low का शेप ड्रॉ करना है। जहाँ तक हमने 32 इंच का निशान लगाया है वहाँ तक हम इसमें high low का शेप ड्रॉ करेंगे। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं उसी तरह से दोनों साइड से आपको इसमें high low का शेप ड्रॉ करना है। अभी इसे हम कट कर देंगे तो ये शेप कुछ इस तरह से नज़र आएगा और ये शेप फ्रंट और बैक दोनों ही साइड से कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अगर आप चाहे तो इसकी स्लीव को रिमूव करके इसमें तिरछी पट्टी अटैच करके इसे स्लीवलेस भी बना सकते हैं। अभी जो नीचे की बॉर्डर है उसे हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। पूरा जो हाई लो का पार्ट है उसकी बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने से पहले आप इसमें छोटे-छोटे कट लगा लीजिएगा ताकि आपको बॉर्डर को फोल्ड करने में आसानी हो। और इसी तरह से हम पूरी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और ये नीचे का पार्ट रेडी हो चुका है। अभी चाहे तो आप इसकी स्लीव को रिमूव कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ऐसी ही स्लीव रखने वाली हूँ। तो इस तरह से ये हमारा high low top बनकर रेडी हो चुका है। अगर आप अपनी कोई भी कुर्ती पहनकर बोर हो चुके हैं तो आप ऐसे बहुत सारे टॉप के डिज़ाइंस बनाकर इसे पहन सकते हैं, यानी कि रीयूज़ करके इसे पहन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही टॉप्स के नए नए डिज़ाइन सीखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।